नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और आप देख रहे हैं अपना लोकप्रिय यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Sunil Jaswal Bibliophile. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे हिमाचल प्रदेश की जीके जीएस की किताबें। दोस्तों, हिमाचल प्रदेश का जो मटेरियल है वो बहुत ही कम उपलब्ध है और आप लोगों ने काफ़ी डिमांड की थी कि सर हिमाचल प्रदेश की जीके जीएस की किताबें जो वो आप लोग सजेस्ट करें। तो दोस्तों, मैं वीडियो लेके आ गया हूं, इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, फिर इसके बाद आप लोगों को चुनाव करना जो होगा वो आसान हो जाएगा। तो चलिए, सबसे पहले जो हमारे पास किताब है दोस्तों, the wonderland Himachal Pradesh and encyclopedia on the tiny state of western Himalaya. दोस्तों, ये जो किताब है ये आपके जितने भी एग्जाम होते हैं और ये किताब जो है वो जगमोहन बलोखरा के द्वारा लिखी गई है। दोस्तों, आपके HS Himachal Pradesh public service commission या फिर एचपीएसएससी हिमाचल से रिलेटेड जितने भी आपके एग्जाम होते हैं उन सभी के लिए ये किताब जो काफ़ी ज़्यादा सफिशिएंट है। और ये अगर आप लोग देखें तो ये काफ़ी ज़्यादा मोटी किताब है। दोस्तों, इसमें 1600 के करीब 1700 के करीब पेज होंगे। ये इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम दोनों में उपलब्ध है। दोस्तों, यहाँ पे काफ़ी चीज़ों को डिटेल में कवर किया गया है। दोस्तों, मैंने इस किताब को पूरा नहीं पढ़ा है, लेकिन जितना भी पढ़ा है काफ़ी अच्छे तरीके से इसमें चीज़ों को बताया हुआ है। अगर आप लोग डिटेल में हिमाचल प्रदेश की जीके को कवर करना चाहते हैं तो ये किताब आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो सकती है, काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकती है। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, मैं इस किताब को ज़्यादा डिटेल में नहीं बताऊंगा। दोस्तों, यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं कि कैसे कैसे इसमें मटेरियल दिया गया है। जैसे कि आप लोगों ने हिमाचल प्रदेश की जीके तैयार की है बाकी किताबों से, लेकिन वहाँ पे डिटेल में नहीं बताया होता है। लेकिन ये किताब जो सब कुछ कवर करती है और इसमें डिटेल में बताया गया है। सब्जेक्टिव पेपर के लिए ये काफ़ी अच्छी किताब है और जब आप इस किताब को तैयार कर लेंगे, इनसे नोट्स बना लेंगे, तो आपकी जो जीके है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगी। तो सबसे पहले जो हमने किताब बनाई है the Wonderland Himachal Pradesh की, जगमोहन बलोखरा के द्वारा ये किताब लिखी गई है। ये हिंदी में भी उपलब्ध है। हिंदी में ये अलौकिक हिमाचल प्रदेश के नाम से जानी जाती है दोस्तों। तो ये हमारे पास पहली किताब थी। अब हम दूसरी किताब की बात करते हैं। दोस्तों, जो हमारे पास दूसरी किताब है know your state Himachal Pradesh. दोस्तों, ये अरिहंत अरिहंत पब्लिकेशंस के द्वारा किताब जो वो छापी जाती है। दोस्तों, इसमें जो किताब है, ये जो किताब है, इसमें जो इंफॉर्मेशन है, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, at the glance Himachal Pradesh का इसमें बेसिक इंफॉर्मेशन दिया गया है, डेमोग्राफी दिया गया है, हिमाचल प्रदेश की हिस्ट्री इसमें बताई गई है, जियोग्राफी इसमें बताई गई है और हिमाचल प्रदेश की इकोनॉमी, लगभग इन्होंने इसमें भी सब कुछ कवर किया हुआ है। Art and culture and government के बारे में इसमें बताया गया, जैसे कि पंचायती राज हो गया, और इसमें मिसलेनियस इंफॉर्मेशन को भी कवर किया हुआ है। तो दोस्तों, ये हिमाचल प्रदेश की दूसरी किताब है जो कि मैंने आपको बताने की कोशिश की है। और दोस्तों, इसमें कोई भी चीज़ है उसमें डिटेल में कवर नहीं किया है, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं इसमें Himachal Pradesh literally means region of snowy mountains. दोस्तों, यहाँ पे ये जो किताब है इतना डिटेल में कवर तो नहीं करती है, लेकिन काफ़ी अच्छी किताब है। आप चाहें तो इस किताब को परचेज कर सकते हैं अगर आप लोग इंग्लिश मीडियम में हैं। दोस्तों ये हमारे पास सेकंड किताब थी, ये ज़्यादा मोटी नहीं है, आप जैसे कि यहाँ पे देख पा रहे हैं ज़्यादा मोटी किताब नहीं है, छोटी सी किताब है, लेकिन काफ़ी अच्छी किताब है ये। 280 के करीब इसमें पेज दिए गए हैं। तो ये हमारे पास सेकंड किताब थी इंग्लिश मीडियम में, हिंदी मीडियम में भी ये उपलब्ध हो सकती है। इसके बाद हम लोग किताब जो हमारे पास नेक्स्ट किताब है, और मैं यहाँ पे बताऊंगा कि कौन सी किताब आपके लिए किस एग्जाम के लिए बेनिफिशियल है, किस एग्जाम को आप लोग कवर कर सकते हैं। अब बात करते हैं थर्ड नंबर की किताब जो कि हिंदी मीडियम में उपलब्ध है, आर गुप्ता के द्वारा ये किताब लिखी गई है, हिमाचल सामान्य ज्ञान एक परिचय। दोस्तों यहाँ पे जो क्वेश्चन है ये थोड़ी सी पुरानी किताब है मेरे पास, 2013 का एडिशन है, आप चाहें तो नए एडिशन ले सकते हैं। इसमें टोटली आपके पास मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो वो कवर किए गए हैं। बाकी अगर इसमें बेसिक देखें तो बेसिक इसमें उतना ज़्यादा नहीं बताया हुआ है। तो ये किताब जो है वो छोटे एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, या फिर आप लोग अगर रिवीजन करना चाहते हैं तो ये किताब आपके लिए काफ़ी अच्छी हो सकती है। तो दोस्तों ये किताब आपके पास नंबर थ्री पे हमने इस किताब को बताया है। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट किताब की बात करते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा फेमस है, और ये किताब हमारे पास दी गई है हिमाचल प्रदेश का इतिहास, संस्कृति और आर्थिक परिवेश। दोस्तों ये किताब जो है मियाँ गोवर्धन सिंह और प्रोफेसर चमनलाल गुप्त के द्वारा ये लिखी गई है, मिनर्वा पब्लिकेशंस एंड डिस्ट्रीब्यूशंस के द्वारा। दोस्तों ये किताब भी काफ़ी ज़्यादा फेमस है और ये जो किताब है यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये सब्जेक्टिव टाइप की है, इसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपको उपलब्ध नहीं होंगे। और अगर आप लोग हिमाचल प्रदेश को डिटेल में कवर करना चाहते हैं तो ये किताब काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। और इसमें जो खासियत है, इसमें जो इसमें भाषा दी गई है वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। आप लोग इसे दो या तीन दिन में अगर आप लोग लगातार इसे पढ़ेंगे तो ये कंप्लीट हो जाएगी, क्योंकि इसमें जो भाषा दी गई है वो काफ़ी सिंपल है, आसान है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, शांत और शांत का शाब्दिक अर्थ है शांति और समृद्धि। बुंडा की तरह ही बुंडा की तरह ही शांत उत्सव भी कुछ गांवों में हर बारहवें वर्ष खुंद खसे द्वारा, जो कि खसों के लड़ाकू उपशाखा है, मनाया जाता है। दोस्तों इसमें जो भाषा दी गई है काफ़ी सिंपल है, यहाँ पे आप लोग देख भी पा रहे हैं। इसमें जो किताब के जो फॉन्ट है वो भी काफ़ी अच्छी है, किताब की जो छपाई है वो काफ़ी अच्छी है, इसमें आपको किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। कई बार कुछ किताबें ऐसी होती हैं जिसमें कि जो लिखावट होती है वो उतनी अच्छी नहीं होती है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं रक्षाबंधन, हिंदी में जिसे राखी, रखड़ी या रक्षाबंधन कहते हैं, शिमला के पहाड़ों में रक्षा पुण्य, मंडी सिरमौर में सोलनू सुलना तथा बिलासपुर में राखी से रखुनुआ कहा जाता है। तो ये किताब आपके पास यहाँ पे हिंदी में भी उपलब्ध है। अब बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट किताब की जो काफी ज्यादा फेमस है। जैसे कि आपके पास ये जो किताब है हिमाचल दर्पण सामान्य ज्ञान, ये हर कोई इस किताब को परचेज करता है और ये काफी अच्छी किताब है दोस्तों। और इस किताब की जो खासियत है, ये मेरी फेवरेट किताब भी है। इस किताब की जो खासियत है, इसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी आप लोगों को मिल जाते हैं, इसमें आपको बेसिक भी मिल जाता है, इसमें आपको वन लाइनर भी मिल जाता है।
दोस्तों, अगर आप लोग इन सभी किताबों को नहीं पढ़ सकते हैं और आप चाहते हैं कि इन सभी किताबों के ऊपर एक क्रैश कोर्स जो है वो बनाया जाए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं। दोस्तों, बहुत जल्द आपको क्रैश कोर्स जो है उपलब्ध हो, हो जाएगा। और जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि इस किताब में हिमाचल प्रदेश का इतिहास के बारे में जैसे बताया हुआ है। पहले इन्होंने इस किताब का बेसिक जो है वो बेसिक बताया होगा, फिर इसमें आपको वन लाइनर क्वेश्चंस जो है वो उपलब्ध करवाए होंगे, जो भी आपने बेसिक पढ़ा है, जो कि इस तरह से पढ़ना काफ़ी अच्छा होता है। और फिर इस प्रकार से जो आपने टॉपिक पढ़ा है उसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो है वो आपको उपलब्ध करवाए जाते हैं। तो ये किताब जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और इसमें अभी इस किताब को थोड़ा सा इन्होंने मॉडिफाई किया है और ये किताब जो है वो काफ़ी मोटी भी कर दी गई है। लेकिन पहले अगर इस किताब को देखें, जैसे कि मैं आपको पुरानी किताब के बारे में बताता हूँ। दोस्तों, जो पुरानी किताब थी वो थोड़ी पतली थी, जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। मैंने इस किताब को थोड़ा आ, मैंने इस किताब को इसको पार्ट वाइज बना दिया। जैसे मैंने फर्स्ट पार्ट था तो मैंने इसको अलग अलग बना दिया, जिससे कि पढ़ना आसान हो जाता है और हमारा टारगेट जो है वो थोड़ा ईजी हो जाता है। लेकिन आपने पुरानी किताब को नहीं पढ़ना है, आपने नई किताब को पढ़ना है, क्योंकि उसमें कुछ एक क्वेश्चन जो है वो ऐड किए गए हैं नए नए परीक्षाओं में जो भी प्रश्न पूछे जाते हैं। तो दोस्तों, ये आज की हमारी किताबें थी। मुझे उम्मीद है कि आपको ये समझ में आई होंगी और इनके जो इन्फॉर्मेशन है वो भी समझ में आई होंगी दोस्तों। लेकिन यहाँ पे मैं आप लोगों को रिकमेंड कर देता हूँ कि कौन सी किताब किस एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं जो वंडरलैंड हिमाचल प्रदेश की किताब है। ये हिमाचल प्रदेश के जितने भी एग्जाम है उन सभी के लिए ये एक अच्छी किताब है, उसमें डिटेल में भी आप लोग कवर कर सकते हैं। और अगर आप लोग हिमाचल प्रदेश के कोई बड़े एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे कि एचएस का हो गया या फिर अलाइड का पेपर तैयार करना है, तो ये किताब आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। और दोस्तों, इसके बाद अगर हम लोग बात करें, अगर आप लोग TGT Commission या टीजीटी से रिलेटिव या फिर जेबीटी कमीशन या किसी भी एग्जाम की जो कि बी ग्रेड या सी ग्रेड में आता है, तो इस किताब को आप लोग पढ़ सकते हैं। और दोस्तों, अगर आप लोगों ने बिल्कुल रिवीजन करनी है छोटे एग्जाम के लिए, तो ये किताब अरिहंत की किताब आप लोग पढ़ सकते हैं। और अगर आप लोग सिर्फ fast time fast track revision करना चाहते हैं और या फिर आप अपने नॉलेज को चेक करना चाहते हैं, तो इस किताब को परचेज कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, आपने सारी किताबें परचेज नहीं करनी है। और ये जो किताब है ये हिमाचल प्रदेश के B grade, C grade, D grade और यहाँ तक कि एचएस में भी इससे प्रश्न पूछे जाते हैं, तो ये किताब काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। तो यहाँ पे मैं अगर आप लोगों को रिकमेंड करूँ तो दो किताबें आप लोग इस कॉम्बिनेशन में ले सकते हैं। सबसे पहले हिमाचल प्रदेश का जो कि मियाँ गोवर्धन की बुक है इसे, और इसके साथ अगर आप लोग चाहें तो हिमाचल दर्पण सामान्य ज्ञान ले सकते हैं। इन दोनों किताबों के साथ अगर आप लोग तैयारी करते हैं तो आपकी तैयारी काफ़ी अच्छी हो जाएगी। दोस्तों, ये आज का वीडियो था, मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिली होगी। दोस्तों, अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि इसके ऊपर किताबों का रिव्यू किया जाए, तो फिर मैं उन किताबों के ऊपर रिव्यू करूंगा और आपको बताऊंगा कि आप लोग उन किताबों को परचेज करें और इन किताबों को अच्छे तरीके से पढ़ें, और फिर मैं उन किताबों के ऊपर वीडियो बना दूंगा।
दोस्तों, मैं यहाँ पे पूरी कोशिश करूंगा कि हिमाचल प्रदेश का जितना भी जीके है वो आप लोगों को उपलब्ध करवाया जाए, लेकिन आप लोगों ने हिमाचल प्रदेश के क्रैश कोर्स के बारे में कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। दोस्तों, ये आज का वीडियो था, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप लोगों ने मुझे इतना समय दिया, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much दिल से।